देवभूमि उत्तराखंड पूरे विश्व में पर्यटन के क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। यहाँ ऐसे तमाम प्राकृतिक संपदा से भरपूर ऐसे नज़ारे हैं जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। चाहे मैं बात यहाँ की नदियों की करूँ, पर्वतों की करूँ या झरनों की, जिसका दीदार करने सैलानी देश विदेश से उत्तराखंड में पहुँचते हैं। आज हम आपको पिथौरागढ़ की एक ऐसी जगह में लेकर आए हैं जहाँ से हिमालय का सुंदर नज़ारा देखने को मिलता है और ऐसा ही, ऐसा सुंदर नज़ारा पिथौरागढ़ के अन्य किसी जगह से आपको देखने को नहीं मिलेगा। मैं इस वक्त खड़ा हूँ पिथौरागढ़ से मात्र सत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित हलतस्या गाँव में, जहाँ से हिमालय की श्रृंखला साफ-साफ देखी जा सकती है। यहाँ पर नेपाल से होते हुए पूरे गढ़वाल हिमालय का दृश्य यहाँ पर से साफ-साफ दिखता है। तो आइए आपको भी दिखाते हैं यहाँ पे का खूबसूरत नज़ारा। सामने जो ये पर्वतमालाएँ दिख रही हैं, ये गढ़वाल हिमालय से शुरू होके कुमाऊं हिमालय से लेकर सामने नेपाल तक ये यहाँ पे से ये हिमालय श्रृंखला दिखाई देती है। जो ये सामने अभी दिख रहा है ये नेपाल हिमालय है और उसके बाद आता है कुमाऊं हिमालय जो सामने आपको अभी दिख रहा है। सामने पंचाचूली पर्वत है, उसी के साथ नंदा घुमटी, पिंडारी ग्लेशियर और उसके बाद यहाँ पे पूरे भारत की दूसरी सबसे बड़ी चोटी नंदा देवी मौजूद है। सामने नंदा देवी का विहंगम नज़ारा आप यहाँ पे से साफ-साफ देख सकते हैं। पिथौरागढ़ से 22 किलोमीटर दूर बड़ाबे गांव के नज़दीक पड़ने वाला हलतस्या गांव पर्यटन की दृष्टि के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी अहम है। यह पिथौरागढ़ के सबसे ऊंचाई वाले इलाके का जगह है, जहां से पूरे हिमालय और नीचे पहाड़ की वादियों का खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है। यहाँ के स्थानीय निवासी भी यहाँ पे हम मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं जिन्होंने यहाँ पे एक छोटा सा होटल खोलकर स्वरोजगार चला रखा है। उनसे जानते हैं कि ये क्षेत्र पर्यटन की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण रखता है। आपका नाम?
मेरा नाम जगदीश प्रसाद कोहली जी है।
आप कब से यहाँ पे दुकान चला रहे हैं?
आ, हम लॉकडाउन के बाद अगर कोई रोज़गार नहीं था उसके बाद हमने ये होटल और ये दुकान खोली थी स्वरोजगार के लिए।
थोड़ा अपने इस क्षेत्र के बारे में बता दीजिए।
इस क्षेत्र में पर्यटन की अपार संभावनाएँ हैं जो कि इधर ऊपर थलकेदार और नीचे लटेश्वर मंदिर है और उधर भगवती मंदिर है।
आने आने वाले अगर गौर सरकार अगर थोड़ी मदद करे तो यहाँ पे पर, पर्यटन की अपार संभावना है और इसे जो बड़ाबे की देव स्थली थलकेदार लटेश्वर और भगवती मंदिर है और यहाँ से पंचाचूली और ये नेपाल उधर ये सामने पिथौरागढ़ भी दिखाई देता है जिससे। अगर लोग आए तो यहाँ पे तो मतलब लोगों का कुछ रोज़गार आगे चल सके।
जैसा कि हमने आपको इस पूरी रिपोर्ट में बताया कि पिथौरागढ़ के बड़ाबे गाँव से लगा हुआ यह क्षेत्र पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ ऐसी अपार संभावनाएँ मौजूद हैं जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। यहाँ यहाँ की खूबसूरत वादियाँ, यहाँ के जंगल और यहाँ से दिखता हुआ खूबसूरत हिमालय का नज़ारा। ज़रूरत है तो इस इलाके को विकसित करने की। सरकार को पर्यटन के क्षेत्र में ऐसी जगहों का चयन करके इन इलाकों में एक पर्यटकों के ठहरने और रुकने की उचित व्यवस्था करनी चाहिए। पिथौरागढ़ से हिमांशु जोशी, News18 Local के लिए।